गाइस आज दिखाएंगे आपको क्रॉम्पटन का क्लासिक गीज़र और साथ में करेंगे इंस्टॉलेशन। तो ये देखिए क्लासिक लिखा हुआ है और ये है इसका मॉडल नेम ASWH 4025। तो यहाँ पे ये देखिए 25 लीटर का ये गीज़र हमारा प्रोडक्ट है इलेक्ट्रिक वाटर हीटर स्टोरेज। तो यहाँ पे आपको इसके फिर से पूरा मॉडल नेम बताते हैं। मॉडल नेम है इसका ASWH 4025 classic. Specification है 2000 वाट, 230 V AC, 50 HZ। Capacity है 25 लीटर, क्वांटिटी है 1 और जो हमारी MRP है, MRP है इसकी 10,800। दोस्तों यहाँ पे इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसके अंदर हमारा बिल है जो अभी प्राइस के बारे में बताएंगे आपको। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे 6200 के करीब मिला है हमें। और ये है इसका मैनुअल कार्ड, इसके अंदर फुल डिटेल लिखी है गीज़र के बारे में। और ये है हमारा सेफ्टी वॉल और फास्टनर। तो चलिए इसको भी खोल के दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये 10 mm का फास्टनर है, दो फास्टनर मिले हैं इसके अंदर। और ये है हमारा सेफ्टी वॉल LNB, ये भी फिटिंग करके दिखाएंगे आपको किस तरह इसको फिटिंग करते हैं। और चलिए हम इसको साइड में करते हैं और जल्दी से इसकी पैकिंग को खोल लेते हैं। ये है हमारी येलो वायर और ब्लैक वायर और रेड वायर। तो चलिए जल्दी से इसकी पैकिंग को खोल लेते हैं और देखते हैं कौन सा कलर का है ये गीज़र। तो जल्दी से ये भी पैकिंग को उतार के अभी हम इसका कलर चेक करेंगे। ये देखिए वाइट कलर का है ये। तो यहाँ पे ये देखिए आउटलेट जो है रेड है, इनलेट ब्लू है। और यहाँ पे इंडिकेशन है पावर का रेड और ग्रीन हीटिंग का है। और यहाँ पे हम अब इसके इनलेट को खोलेंगे पहले और यहाँ पे लगाएंगे टेफन टेप। टेफन टेप को लगा के जल्दी से फिटिंग करेंगे सेफ्टी वॉल को। और ये देखिए जल्दी से हमने, ये है हमारा सेफ्टी वॉल और यहाँ पे टाइट करेंगे इसको।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसको इसलिए लगाया जाता है कि ये जो हमारा सेफ्टी वाल है, जो इन वाला पानी जाता है इसके अंदर, वो इसके बैक ना आए। तो चलिए जल्दी से इसको टाइट कर देते हैं और पूरी अच्छी तरह यहाँ पे इसको टाइट करेंगे ताकि हमारा पानी जो है यहाँ से लीक ना हो। और यहाँ पे हमने जल्दी से इसको अच्छी तरह टाइट कर दिया है, बस यहीं पे रहेगा ये। ये देखिए पूरी तरह यहाँ पे टाइट कर दिया हमने। और दूसरी तरफ भी टेफन टेप लगाएंगे यहाँ पे, ताकि थोड़ा सा भी गैप ना इसके अंदर रहे और पानी ना लीक हो, इसलिए यहाँ पे टेफन टेप का यूज़ किया जाता है कि कोई भी लीकेज ना हो। और यहाँ पे हम अब करेंगे ड्रिलिंग। ये देखिए यहाँ पे इसके साइज़ को पूरी तरह जो हमारी बिट है वहाँ पे निशान लगा के मार्किंग करके टेप की, और जो हमारे जो फास्टनर हैं वो पूरे इस साइज़ की बिट उस तरह कर दें जितने फास्टनर हैं हमारे पास उस साइज़ के कर देंगे कि ताकि जो हमारे फास्टनर के जो बोल्ट हैं पीछे वो आगे ना चले जाएं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने टेप कर दिया और ड्रिल करना शुरू कर दिया है। ये देखिए जल्दी से हमने एक ड्रिल कर दी है और यहाँ पे दूसरी ड्रिल भी करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे फास्टनर हमने लगाना शुरू कर दिया है। तो ये हमारा एक फास्टनर लग गया है और अब लगाएंगे दूसरा फास्टनर। बहुत आसान है ये फास्टनर लगाने और जो मजबूती है इसकी काफ़ी ज़्यादा मजबूती है इसके अंदर। और ये 10 एम एम के फास्टनर हैं और अभी इसको उतारेंगे और बड़ी वाली वाशल लगाएंगे ताकि जो हमारा गीज़र है वाशल से बाहर ना आ पाए। तो इसलिए हमने यहाँ पे बड़ी वाली वाशल लगा दी है और यहाँ पे दूसरी तरफ भी हम वाशल लगाएंगे ताकि हमारा जो दोनों तरफ से जो पकड़ है पूरी मजबूत हो जाए। और यहाँ पे हमने दूसरी वाशर भी यहाँ पे लगा दी है ताकि पूरी मजबूती रहे। और अभी हम गीज़र को यहाँ पे हैंग करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने गीज़र को हैंग कर दिया है और जल्दी से इसके फास्टनर को टाइट करेंगे। ये देखिए जो वाशल है जी पूरी जो एंगल के ऊपर आ गई है और यहाँ से कभी भी नहीं निकलेगा।
गीज़र हमारा काफ़ी वज़न होगा इसके ऊपर। तो ये दूसरा फास्टनर है, दो ही फास्टनर लगे हैं इसके ऊपर। तो जो हमारा गीज़र है यहाँ पे हैंग हो चुका है। और यहाँ पे अब हम इस पाइप के कनेक्शन करेंगे। तो ये देखिए फोर स्टार है ये गीज़र हमारा। और देखिए आउटलेट पे लगा रहे हैं हम पाइप, और ये है इनलेट, और यहाँ पे इनलेट पे लगा दी है हमने ये पीवीसी पाइप। और ये देखिए यहाँ से पानी जाएगा और इधर से हॉट पानी आएगा जो हमारी, ये देखिए पानी हमने ऑन कर दिया है यहाँ से जाके, और यहाँ से गर्म पानी जो हमारे नल के नल पे आएगा। और यहाँ पे हमने पाइप कनेक्शन कर दिए हैं और यहाँ पे वेट करते हैं कि यहाँ पे पानी जो है फुल जो है हमारी नल के अंदर से पूरी तरह पानी निकलना शुरू कर दिया है इसने। और अब लगाएंगे गीज़र को और यहाँ पे इसको ऑन करेंगे। और ये देखिए रेड और ग्रीन जो है इंडिकेशन जो है हमारा चलना शुरू हो गया है। एक रेड जो पावर का है और ग्रीन हीटिंग का है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने ऑन रखा है अभी, जब तक आधा घंटा नहीं हो जाएगा तब तक हम चेक करेंगे, वेट करेंगे कि पानी। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा आधा घंटा हो चुका है और पानी जो है गर्म होना शुरू हो गया है। और पूरी तरह हम चेक करें हैं पानी चला के कि पानी पूरी तरह गर्म हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।